हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है dr tarun और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। गर्म पानी वाली वीडियोस के नीचे काफ़ी लोगों ने कमेंट्स पूछे कि हम गर्म पानी पिए ना पिए, उनके अंदर कुछ बीमारियां हैं कि हम गर्म पानी पिए या ना पिए। तो ये सिंपल सा वीडियो होने के लिए है कि किन लोगों को पानी जहर समान है। जो यहाँ पे गुनगुने पानी की मैं बात कर रहा हूँ, खासकर को सुबह को जो लोग बहुत गरम गरम पानी पीते हैं, तो किन लोगों को बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। पहली कंडीशन इसमें यह है कि जो लोग हॉट प्रकृति के हैं, जिनको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, होम्योपैथी के अकॉर्डिंगली देखा गया है तीन तरह के थर्मल्स होते हैं। एक होता है हॉट, एक चिली होता है, एक एम्बीथर्मल होता है। हॉट पेशेंट जिसको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है औरों की कंपेयरिंग में, चिली पेशेंट जिसको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है औरों की कंपेयरिंग में, एम्बीथर्मल होता है जहाँ पे पेशेंट दोनों चीज़ों से सेंसिटिव है, जिसको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है उसको सर्दी भी बहुत ज़्यादा लगती है। ठीक है, अब जिन पेशेंट्स के अंदर जो है बहुत ज़्यादा गर्मी है कि उनको तलवों में जलन है, हथेलियों में जलन है, शरीर में सूखी खुजली है, बहुत ज़्यादा एसिड बनता है, ये सारी चीज़ें मैं पहले वीडियोज़ में बना चुका हूँ, बता चुका हूँ। तो ऐसे लोगों को तो यूज़ नहीं करनी चाहिए। उनके अंदर पित्त बढ़ा हुआ है, आयुर्वेदिक की तरफ से हम देखते हैं तो उनकी बॉडी के अंदर पित्त बढ़ा हुआ है, उनके अंदर की जो है गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, तो ऐसे लोगों को यूज़ नहीं करना चाहिए। कुछ बीमारी के यहाँ पे मैं नाम बता देता हूँ कि किन किन बीमारियों में यूज़ नहीं करना चाहिए। पहली आप बीमारी मान के चलिए जहाँ पे पेप्टिक अल्सर्स होते हैं, वहाँ पे गर्म पानी, गुनगुना पानी पीना नहीं चाहिए। सेकंड, जिन महिलाओं को प्रोफ्यूज मेंस्ट्रुएशन होते हैं, बहुत ज़्यादा उनको पीरियड्स होते हैं, अब पीरियड्स भी उनको रिकरेंसी उनको बार बार हो रही है कि पंद्रह दिन में उनको पीरियड्स हो जाते हैं, या फिर उनको जो है प्रोफ्यूज मेंस्ट्रुएशन हो रही है कि कई कई दिन तक उनको जो पीरियड्स चल रहे हैं कि साइकिल स्टार्ट हुआ पंद्रह दिन हो गए हैं बंद नहीं हो रहा है, दस दिन हो गए बंद नहीं हो रहा है। तो इन चीज़ों के कारण तो और भी होते हैं बॉडी के अंदर कि उसको पीसीओडी भी हो सकती है, उसको फाइब्रॉइड भी हो सकता है, उसको हार्मोनल कोई प्रॉब्लम हो सकती है, हार्मोनल डिसबैलेंस हो सकता है। बट ऐसे पेशेंट्स में देखा गया है कि अगर वो गर्म पानी पीता है, कोई गर्म चीज़ खाता है, तो उसकी जो समस्याएं हैं बढ़ जाती हैं, क्योंकि ये रिस्क फैक्टर की तरह काम करेगा कि आपकी बॉडी के अंदर गर्मी बढ़ी हुई है, आप गर्म चीज़ें यूज़ करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपकी बढ़ जाएगी। तो ऐसी महिलाओं को यूज़ नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट इसी में आता है जिन दोस्तों को एपिस्टैक्सिस की प्रॉब्लम रहती है, मतलब नाक से उनको ब्लड आ जाता है। नाक से ब्लड आने का मीन्स जिसको सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं नक्सीरी फूट जाती है, किसी भी नॉस्ट्रल से ब्लड आना शुरू हो जाता है। खास करके देखा जाता है ये प्रॉब्लम पेशेंट्स को गर्मियों में होती है। तो ऐसे लोगों को भी गर्म पानी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसकी वजह से भी उनको रिकरेंसीज की बार बार होती है कि यार अभी तो चार दिन पहले हुई थी नक्सीरी फूटी थी, अब जो है फिर से होने लगी है। नेक्स्ट इसी के अंदर जिन लोगों को स्किन की डिजीज़ है, खास करके जहाँ पे घमौरिया टाइप से निकलती हैं, घमौरियाँ निकलती हैं, छोटे छोटे दाने वाली फुंसी निकलती है, तो वहाँ पे बॉडी के अंदर आपकी पित्त बढ़ा हुआ है, ऐसे लोगों को ये इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
नेक्स्ट बीमारी आती है दोस्तों इसके अंदर गैस्ट्राइटिस। जिन लोगों को गैस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बनती है, एसिड बहुत ज़्यादा बनता है, खट्टी डकारें आती हैं, जी कच्चा रहता है, तो ऐसे लोगों को भी गुनगुना पानी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ऐसे लोगों को कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट इसी के अंदर आता है दोस्तों जहाँ पे यूटीआई वाले सिम्टम्स आते हैं पेशेंट के अंदर। यूटीआई वाले सिम्टम्स का मीन है यहाँ पे जहाँ पे पेशेंट के पेशाब में बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, यूरिनेशन में उसको बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, पेशाब कर रहा है तो बहुत ज़्यादा जलन हो रही है, फ्रिक्वेंसी उसकी बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है कि बार बार उसको पेशाब आ रहा है, पेशाब में जलन है, गर्मी गर्मी उसके यूरिन के अंदर ज़्यादा उसको फील हो रही है, या पेशाब में कोई चिपचिपा पदार्थ जाता है। इस तरीके से जो पेशाब की प्रॉब्लम्स है जो गर्मी बढ़ने से होती हैं, उनको ये चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, उनको गुनगुना नहीं, उनको सभी को नॉर्मल पानी पीना चाहिए, ठीक है। क्योंकि मैं पहले भी वीडियोस में बना चुका हूँ कि काफ़ी सारे डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि भाई आपको गुनगुना पानी पीना है, तो पेशेंट उसी चीज़ को पकड़ के बहुत ही लंबे समय तक यूज़ करते हैं उसको। इवन इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो तब भी वो गुनगुना पानी पीते रहते हैं, तो उनको कई तरह की कॉम्प्लिकेशंस होनी शुरू हो जाती हैं, उनके ऊपर मेडिसिन्स भी काम नहीं करती हैं कि पेशेंट के शरीर में गर्मी निकल रही है, हथेलियों की जलन तक ठीक नहीं हो रही है, तलवों की जलन ठीक नहीं हो रही है, चेहरे पे बहुत ज़्यादा गर्मी निकलती है, सूरज से बिल्कुल भी उनको आ, आराम नहीं मिलता, सूरज से मतलब उनकी प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं, सर दर्द बिल्कुल ठीक नहीं रहता है, ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है, चेहरे के अंदर से गर्मी निकलती है, चेहरा लाल रहता है। तो आपको जो है गुनगुना पानी नहीं पीना चाहिए, ओके। अब है नेक्स्ट इसमें कि जो दोस्त गुनगुना पानी पीते हैं उनको बहुत ज़्यादा इससे आराम लगता है, तो वो आप पीते रहिए, उनको मैं किसी को मना नहीं करूँगा। क्योंकि ऐसे लोगों के देखे जाए तो चिल्ली प्रकृति होती है, वो बहुत ज़्यादा चिल्ली पेशेंट्स होते हैं जिनको गुनगुने पानी से आराम मिलता है, उनको गर्म चीज़ों से आराम मिलता है, बिल्कुल गर्म गर्म कॉफ़ी, गर्म गर्म टी पीने से उनको आराम मिलता है। तो आप उसको लेते रहिए अगर आपको उससे बेनिफिट मिलता है। ऐसे लोगों को मैं बिल्कुल भी मना नहीं करता हूँ कि कहाँ पे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अदरवाइज़ जो है नॉर्मली आप पानी पीजिए, ठंडा पानी भी बिल्कुल चिल्ड पानी जो होता है वो भी नुकसान देता है, आप गुनगुना गर्म पानी पीते हैं तो वो भी नुकसान देता है। तो दोस्तों बस आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, एंड जो पहली बार मुझे देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.